लिए हैं कि what are the real issues regarding Jammu Kashmir, who are the victims, वो कौन है, उनको पहचानने की जरूरत है, उनके लिए करने की जरूरत है। और जम्मू कश्मीर को लेकर हमको डिस्कोर्स बदलना है, ऐसी एक चार पांच छोटी छोटी बातें और समझने की जरूरत है। बेसिकली जम्मू कश्मीर को लेकर हर एक के मन में आता है जम्मू कश्मीर यानी कश्मीर। अभी जो जम्मू कश्मीर हमारे पास है one lakh one thousand square kilometre का जम्मू कश्मीर है। आप नक्शे में देख रहे थे fifty nine thousand square kilometre Ladakh, sixteen thousand square kilometre is Kashmir and twenty seven thousand square kilometre is Jammu. Kashmir valley is one of the three region, smallest of the three region. Jammu की जो लैंग्वेज है दैट इज डोगरी, कश्मीर की भाषा कश्मीरी है, लद्दाख की भाषा भोटी या लद्दाखी है। आप लद्दाख में जाएंगे, आम लोगों का परसेप्शन क्या है, जम्मू कश्मीर यानी कश्मीर यानी मुस्लिम कश्मीर। बेसिकली लद्दाख में 59,000 स्क्वायर किलोमीटर में फाइव वैलीज हैं, उनमें चार वैलीज ऐसी हैं, Zanskar, Leh, Changthang and Nubra, there are Buddhist majority. एक कारगिल वैली ऐसी है, सुरू वैली ऐसी है जहां पर बाल्टी मुसलमान है, majority are Shia Muslims. Kashmir valley आज की तारीख में टोटली मुस्लिम मेजोरिटी है, क्योंकि वहां से हिंदू को दुर्भाग्यपूर्ण ढंग से पिछले एक 500-600 साल में निकलना पड़ा। सारे देश के अंदर एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है जो ओरिजिनली कश्मीर की रहने वाली, जो डिफरेंट एरियाज में है। जम्मू के अंदर आप आएंगे तो 70% percent of the population of Jammu that are Hindus. Jammu Kashmir के अंदर ये जो थ्री रीजन है, Ladakh is Buddhist majority, Jammu is Hindu majority, Kashmir is Muslim majority. One crore twenty lakh population में फिफ्टी लाख हिंदू, बौद्ध ये सब रहते हैं and seventy lakh of the population is Muslims. लेकिन ये जो टोटल वन करोड़ ट्वेंटी लाख की पॉपुलेशन के अंदर केवल इतना डिवीजन नहीं है। अगर आप सेपरेटिज्म की बात को समझना चाहेंगे तो कश्मीर वैली के फाइव डिस्ट्रिक्ट्स हैं, श्रीनगर, अनंतनाग, पुलवामा, बारामूला और शोपियां। वहां पर एक सेक्शन ऑफ कम्युनिटी है, जिस सेक्शन ऑफ कम्युनिटी में एक बहुत बड़ी संख्या के अंदर ये सारी प्रो सेपरेटिस्ट या कभी-कभी ये सारी लीडरशिप वहां पर कल्टीवेट हुई है। बेसिकली जम्मू कश्मीर के अंदर जब ये सारे विषय आते हैं, अफजल गुरु को फांसी हो गई, देश के अंदर मैं भ्रमण कर रहा था, मेरे से बहुत लोग पूछते थे कि अरुण जी कश्मीर वैली की हालत तो बहुत खराब है, स्टेट हिंदुस्तान में रहेगा क्या? मैं उनको कहता था कि not more than seven days, maximum सात दिन के अंदर है। वो लोग प्रश्न करते थे कारण क्या है, मैं उनको कहता था कि जम्मू कश्मीर को जम्मू कश्मीर की आंखों से देखिए।
JAMMU & KASHMIR के अंदर कारगिल डिस्ट्रिक्ट है जहाँ 85% मुस्लिम रहते हैं, वहाँ एक भी सिंगल डे बंद, प्रदर्शन या कर्फ्यू नहीं हुआ। पुंछ और राजौरी डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर 70% 90% मुस्लिम्स रहते हैं, वहाँ पर एक भी सिंगल डे कर्फ्यू, बंद और प्रदर्शन नहीं हुआ। JAMMU & KASHMIR के अंदर ये जो कुछ भी वॉइस ऑफ सेपरेशन है, जो भी एंटी इंडिया सेंटिमेंट आपको दिखाई देता है, that is only mainly focused in one part of the state, that is Kashmir. और कश्मीर के अंदर भी 5 डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर ये मेजोरिटी है। आप जितने टेलीविजन पर सब देखते हैं लीडर्स, जो आप सब देखते हैं, मैं बहुत बार मीडिया के चैनल्स को भी कहता हूँ कि आप JAMMU & KASHMIR को लेकर देश का पर्सपेक्टिव बदल सकते हैं। आप केवल हमारी एक सहायता कीजिए कि JAMMU & KASHMIR के ऊपर कभी भी कोई डिबेट होती है तो आप किनको बुलाते हैं, तो आप बुलाते हैं मीरवाइज या गिलानी को, आप बुलाते हैं यासीन मलिक या शब्बीर शाह को, आप बुलाते हैं उमर अब्दुल्ला या महबूबा मुफ्ती को, आसिया अंद्राबी या सज्जाद लोन को। ये जितने के लोग हैं ये सारे के सारे कश्मीर वैली के इन 5 डिस्ट्रिक्ट्स के रहने वाले हैं। JAMMU & KASHMIR के अंदर कोई डिबेट हो, आप एक जम्मू से बुलाइए, एक लद्दाख से बुलाइए, एक कश्मीर से बुलाइए, आपको जम्मू का अदर परसेप्शन भी मालूम पड़ेगा। JAMMU & KASHMIR के अंदर वॉइस ऑफ सेपरेशन है, वहाँ पर सेपरेटिस्ट लीडरशिप है, वहाँ पर 14% पॉपुलेशन गुजर मुस्लिम्स की है, आज तक कोई गुजर सेपरेटिस्ट लीडर नहीं हुआ। वहाँ 8% पॉपुलेशन पहाड़ी राजपूत मुस्लिम की है, उनमें से कोई सेपरेटिस्ट लीडर नहीं हुआ। 12% शिया मुस्लिम्स हैं, उनमें कोई सेपरेटिस्ट लीडर नहीं हुआ। JAMMU & KASHMIR के अंदर एक वॉइस ऑफ सेपरेशन है, एक सेपरेटिस्ट लीडरशिप है, एक सेपरेटिज्म का सेंटिमेंट है, लेकिन majority of people in majority of areas they are not with them. एक बहुत बड़ा सेंटिमेंट वहाँ प्रो भारत का सेंटिमेंट भी है। जो लोग सेनाओं के अंदर जिन्होंने काम किया वो आपको बताएँगे बॉर्डर एरियाज के अंदर वहाँ के गुजर, वहाँ के एरियाज में रहने वाले जो लोग हैं, उन लोगों ने उनको किस प्रकार की सहायता की है। वास्तव में JAMMU & KASHMIR की ये जो वॉइस ऑफ नेशनलिज्म है, वहाँ पर जो देश की आवाज है उसको भी समझने की जरूरत है। उनको ना समझना वास्तव में JAMMU & KASHMIR के बहुत सारे प्रश्नों का एक कारण है। दूसरी बात JAMMU & KASHMIR को लेकर जो समझने की है वो लोगों के मन में है कि जे एंड के यानी dispute. J and K is not a dispute. JAMMU & KASHMIR Bharat के बाकी राज्यों की तरह राज्य है। बहुत लोगों के मन में आता है कि मुस्लिम मेजोरिटी पाकिस्तान बना, हिंदू मेजोरिटी भारत बना, तो J and K India independence act के अंदर भारत को आजादी मिली। एक बात समझने की जरूरत है कि भारत को आजादी मिली, पार्टीशन जो हुआ वो भारत का नहीं हुआ, partition was of British dominion. जो ब्रिटिश डोमिनियन था उसका पार्टीशन हुआ और उस पार्टीशन के अंदर कहा गया Sindh, North West Frontier Province, West Punjab, East Bengal, Sylhet district of Assam, erstwhile this would be known as Pakistan Dominion, rest would be known as Indian Dominion.
ये जितने स्टेट्स थे इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट के अंदर उनको अधिकार दिया गया, they have to accede to any of the two dominions with two pre conditions. दो प्री कंडीशंस दी गई। एक, आप जिस कंट्री में जाना चाहते हैं you must have contiguity with that part, और second, you must consider the people of the majority of your subjects. जो मेजोरिटी ऑफ सब्जेक्ट्स है, पीपल्स हैं, उनकी भावना का भी आप ध्यान रखेंगे। ये दो बातें उस समय कही गई। बहुत बार हम जब कभी हैदराबाद और जूनागढ़ की JAMMU & KASHMIR से तुलना करते हैं तो यहां गलती करते हैं। राइट ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं था, there was no third option, there were only two option, either to accede to Pakistan और टू इंडिया। जूनागढ़ ने कहा मैं पाकिस्तान के साथ जाना चाहता हूं, वो जा नहीं सकता था। हैदराबाद ने कहा मैं इंडिपेंडेंट रहना चाहता हूं, इंडिपेंडेंट रहने का प्रोविजन नहीं था। बाद में कहा मैं पाकिस्तान में जाना चाहता हूं, वो जा नहीं सकता था क्योंकि कॉन्टिग्यूटी नहीं थी। JAMMU & KASHMIR और हैदराबाद जूनागढ़ की तुलना नहीं की जा सकती इस विषय को लेकर। और ये जो एक्सेशन था, government of India act 1935 amended in 1947, that becomes our interim constitution in both the countries, India and Pakistan as well. उसके अंदर वहां का जो सेक्शन 6 है उसने स्पष्ट कहा कि once the instrument of accession construed by the ruler signified by the governor general, then the process is completed. इस इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पे एक बार महाराजा ने हस्ताक्षर किए, सिग्निफाई हो गया। 27 अक्टूबर को गवर्नर जनरल ने सिग्निफाई किया, J and K becomes Bharat. Pakistan ने दुनिया के किसी फोरम पर इस एक्सेशन को कभी चैलेंज नहीं किया और वो कर नहीं सकता, क्योंकि ये जो राइट टू एक्सेशन था that was itself embodied in the India Independence Act and constitution which has been accepted by both the countries. वो इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट को चैलेंज नहीं कर सकता क्योंकि पाकिस्तान का भी चैलेंज होता, फिर उसका भी अस्तित्व को चुनौती होती। और भारत का विभाजन जो हुआ है उसके अंदर स्टेट्स को पार्ट नहीं थे, स्टेट्स की पैरामाउंसी समाप्त होगी, ब्रिटिश सुजरेनिटी समाप्त हो गई, रूलर्स हैव टू डिसाइड, और उसके आधार पर JAMMU & KASHMIR के महाराजा ने निर्णय किया, JAMMU & KASHMIR भारत हो गया। भारत की संविधान सभा के अंदर JAMMU & KASHMIR के 4 प्रतिनिधियों ने भाग लिया, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना। उस कॉन्स्टिट्यूशन के शेड्यूल 1 के आर्टिकल 1 में fourteenth number state that is JAMMU & KASHMIR. JAMMU & KASHMIR का अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना, उस कॉन्स्टिट्यूशन के आप सेक्शन तो देखेंगे, 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन कॉन्स्टिट्यूशन बना, उसमें कहा JAMMU & KASHMIR is and shall be an integral part of Bharat. Section 5 कहता है कि JAMMU & KASHMIR की विधानसभा को केवल उन्हीं विषयों पर कानून बनाने का अधिकार है जिस पर भारत की संसद को नहीं है, अर्थात सुप्रीमेसी ऑफ इंडियन पार्लियामेंट। और सेक्शन 147 कहता है section 3, 5 and 147 can never be abrogated, amended और रिवोक्ड। केवल इतना नहीं है, आप पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन देखिए, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं JAMMU & KASHMIR मेंशन नहीं है।
आप जिसको वो आजाद JAMMU & KASHMIR कहता है, जहां पर उसने गवर्नमेंट बना रखी है, अभी 2010 के अंदर वहां के एजेके के सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा महत्वपूर्ण डिसीजन आया। ऐसे डिसीजन वैसे अनेक बार वहां पर आए हैं, लेकिन लीगली कॉन्स्टिट्यूशन समझना हो तो एजेके के सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया। उन्होंने एक इशू के ऊपर डिसीजन देते हुए कहा AJK is not part of Pakistan. Pakistan Supreme Court has no jurisdiction over AJK Supreme Court, they must not interfere in our matters. JAMMU & KASHMIR को लेकर इन सब विषयों पर क्लियरिटी रहनी चाहिए। और यूएनओ का भी जो प्रश्न आता है लोगों के मन के अंदर, यूएनओ का जो प्रश्न है जिसके अंदर कई बार हम कहते हैं कि हमने को प्लेबिसाइट का कमिटमेंट किया, वास्तव में JAMMU & KASHMIR के यूएनओ के विषय को समझना है तो केवल 13 अगस्त और 5 जनवरी, 13 अगस्त 1948 और 5 जनवरी 1949 का रेजोल्यूशन नहीं, 13 अगस्त 1948 के बाद 20 अगस्त 1948 को हमने दो क्लेरिफिकेशंस मांगे। 25 अगस्त को हमको क्लेरिफिकेशन दिए गए। 18 दिसंबर को दोबारा से डिस्कशन हुई, 20 दिसंबर तक वो डिस्कशन चली। 21 दिसंबर को हमने उनको एक एड मेमोयर दिया, जिसके बदले में 22 दिसंबर 1948 को दोबारा से एड मेमोयर हमको doctor Lozano security council chairman की ओर से आया। और उनको आप पढ़ेंगे तो आपको स्पष्ट ध्यान आएगा उस यूएन के अंदर जो प्रपोजल्स हैं, जो UN resolution on JAMMU & KASHMIR है, UN commission on India and Pakistan की ओर से, उसके अंदर 6 बातें कही गई। पहली बात कही गई unconditional withdrawal of forces sent और maintained by Pakistan on the soils of JAMMU & KASHMIR. अगर डिस्प्यूट होता तो वो कहते हैं कि भारत भी सेना हटाएगा। हम यूएन के अंदर क्वेश्चन ऑफ एग्रेशन गए थे, डिस्प्यूट नहीं गए थे। हम एक सिंपल क्वेश्चन पर गए थे कि हमारी जमीन पर एग्रेशन हो गया, we want to vacate our lands, that invasion is supported by, abetted by, coordinated by Pakistan, we are a sovereign country. उस इन्वेजन को खाली कराने के लिए we have to enter the boundaries of Pakistan, there would be full fledge war, we want to avoid war because we are loyal to UN charter. ये एक सिंपल क्वेश्चन था। पाकिस्तान ने एक सिंपल सा जवाब दिया कि JAMMU & KASHMIR में जो कुछ हो रहा है दैट इज इंटरनल रेबेलियन, उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, मेरा कोई पीपल नहीं है, that are no concern with me. अगर डिस्प्यूट होता तो कम से कम पाकिस्तान अपने जवाब में कहता कि इस पर मेरा हक बनता है। और इसीलिए यूएन रेजोल्यूशन की पहली लाइन है। हमने क्लेरिफिकेशन मांगा कि सेना तो हट जाएगी, लेकिन what about the 30,000 forces created on the name of AJK forces by Pakistan, they have armed them. तो उन्होंने कहा large scale disbanding and disarming of AJK forces as well as AJK government. AJK के नाम पे गवर्नमेंट इसीलिए दुनिया में कोई उसको मान्यता नहीं देती। यूएन ने कहा, आप पाकिस्तान ने एक्सेप्ट किया कि एजेके गवर्नमेंट को डिसबैंड किया जाएगा, एजे की फोर्सेस को डिसबैंड किया जाएगा।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था कि ये सब हो जाएगा तो फिर what about the territories that are presently in their occupation? Territorial integrity of JAMMU & KASHMIR would be restored. ये इंटीग्रिटी होने के बाद India would maintain required number of forces, उसकी सुरक्षा के लिए भारत को सेना रखनी है वहाँ पर। People uprooted due to aggression would go back to their homes when the conditions would be normal. ये सब होने के बाद वो जो यूएन का रेजोल्यूशन है, क्योंकि हमने पहले ही प्रस्ताव में कहा था, हमने कहा कि हमारे यहाँ तो पहले से ही निर्णय है कि राजाओं के द्वारा एक्सेशन नहीं, ultimately will of the people के द्वारा हम और इस प्रोसेस को पूरा करने वाले हैं। तो हमारे सामने सवाल किया गया कि विल ऑफ द पीपल के लिए आप क्या करेंगे? तो भारत के सब राज्यों के लिए वो जो कभी-कभी हम माउंटबेटन की चिट्ठी को कोट करते हैं, वो माउंटबेटन की चिट्ठी केवल जम्मू कश्मीर के लिए नहीं थी, वो बाकी भी स्टेट्स के लिए थी। हमने पहले ही दिन निर्णय किया था कि जम्मू कश्मीर के नहीं, सब प्रिंसली स्टेट्स के अंदर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज बनेंगी। वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज तीन काम करेंगी, ratification of accession, acceptance of union constitution, as well as they would make their own constitution also. हमने कहा कि वो जो हमारा प्रोसेस था उसको पूरा करने के लिए हमने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबलीज बनाने का निर्णय किया हुआ है और वहाँ पे जो इलेक्टेड लोग हैं वो डिसाइड करेंगे फ्यूचर ऑफ द स्टेट के बारे में। तो हमसे एक सवाल किया गया कि क्या प्लेबिसाइट कर सकते हैं? हमने कहा हमें कोई आपत्ति नहीं है। उन्होंने कहा दुनिया को लगे ये प्लेबिसाइट निष्पक्ष है, अगर हमने कोई यूएन का प्लेबिसाइट कमिश्नर नियुक्त किया, हमने कहा इसमें भी कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन ये जो क्लेरिफिकेशन मांगे, जो एड मेमोयर दिए, उसको पढ़ेंगे तो हमने दो बातें स्पष्ट करी गई। पहली बात हमने कही कि plebiscite would be conducted by JAMMU & KASHMIR government. Plebiscite commissioner आपका हो सकता है, आप एक दो असिस्टेंट उनका नियुक्त कर सकते हैं, आपकी फोर्सेज नहीं रहेंगी, forces would be of India, सेना की जितनी सहायता होगी हमारी होगी, पाकिस्तान का उसमें कोई रोल नहीं होगा। और इसके साथ साथ हमने एक बात और कही कि अगर ये निश्चित समय के अंदर ये सब काम पूरा नहीं हो सकता तो plebiscite would not be the only system, केवल इसके द्वारा नहीं, हम कुछ अदर ऑप्शंस को भी सीक कर सकते हैं और उसके लिए हम कोई और भी रास्ता निकाल सकते हैं। Doctor Lozano, security council chairman, accepted the points made by our prime minister. आखिरी के अंदर हमने कहा there are three parts, part one, part two, part three. Part one and part two, truce and ceasefire and truce that has to be accepted by Pakistan and accepted and implemented by him also. अगर Pakistan does not accept part one and part two, accept and does not implement part one and part two, then part three would not be binding for us.
Doctor Lozano, Security Council chairman, accepted the points made by Prime Minister, made by our Prime Minister also. वास्तव के अंदर JAMMU & KASHMIR को लेकर दुनिया का कोई इंस्टीट्यूशन ये सिंसियर नहीं था, उनको सॉल्व करना नहीं था। JAMMU & KASHMIR का जो स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट हिस्सा था वो पाकिस्तान के पास चला गया था और इसीलिए उससे ज्यादा उनका कोई इंटरेस्ट बाकी नहीं था। यूएन के अंदर जो कुछ भी चला 1950 आते आते तक हमारी लीडरशिप को भी क्लियर हो गया और इसीलिए 51 की डिस्कशंस के अंदर हमने स्पष्ट कहा कि अब हमारा यूएन के ऊपर कोई विश्वास नहीं है। After the agreements between different NATO's countries that Baghdad pact और सेंटो पैक्ट के बाद हमने कहा कि अब UN Security Council is not an independent forum, क्योंकि उस समय जो 11 सदस्य होते थे उसमें से 8 कंट्रीज किसी ना किसी तरह से पाकिस्तान उनका एलाई बन चुका था और हमने कहा कि हमारी ओर से विषय समाप्त है, seeking the will of the people for by any other means, उसको हम और ढूंढेंगे और उसके लिए प्रयास करेंगे। और हमने असेंबली बनाई और जनता को हमने जो इच्छाएँ जानने का वादा किया था 6 फरवरी उन्नीस सौ चौवन को, 6 फरवरी 1954 को हमारी जो constituent assembly of JAMMU & KASHMIR थी, that ratified the exception made by the ruler of the state. जनता की इच्छा को जानने के लिए हमने जो आंतरिक वादा किया था वो हमारा पूरा हो चुका है। यूएन में हमारा जो इशू था उसको हमने 51 में ही समाप्त कर दिया। 53 से 57 तक 4 साल 64 टाइम्स यूएन के अंदर डिफरेंट रेजोल्यूशंस आए। हमारे पक्ष में रशिया ने वीटो किया, बाद में कुछ डिस्कशंस हुए, वास्तव में उन सबको पढ़ेंगे तो आपको बहुत ध्यान में आएगा। और 1972 के शिमला एग्रीमेंट के बाद तो वो रेजोल्यूशन भी इररेलेवेंट हो चुके हैं, आज उनकी भी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। दो बार पिछले दो, दो सेक्रेटरी जनरल थे, चाहे वो बुतरस गाली थे चाहे कोफी अन्नान थे, उनसे पूछा गया कि यूएन रेजोल्यूशंस का रेलिवेंस क्या है, पाकिस्तान में पूछा गया, उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ यूएन में सिक्योरिटी काउंसिल में कोई भी रेजोल्यूशन हो उसके बाद रिस्पेक्टिव कंट्रीज में अगर कोई इंटरनेशनल एग्रीमेंट होता है and that agreement is ratified by the parliaments of both the countries, after that our resolutions came to an end. 72 का Shimla agreement ratified by the respective parliaments, after that our resolution has no relevance. UN का सिक्योरिटी काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी कहेंगे कि उनका कोई रेलिवेंस नहीं है, लेकिन भारत में बहुत लोग आएँगे पूछेंगे कि प्लेबिसाइट हो गया तो क्या होगा। वास्तव में हमको समझने की जरूरत है कि JAMMU & KASHMIR को लेकर किसी प्रकार का डिस्प्यूट नहीं है। Legally and constitutionally JAMMU & KASHMIR Bharat के बाकी राज्यों की तरह राज्य है और JAMMU & KASHMIR के लोगों की इच्छा जानने का जो हमारा आंतरिक वादा था वो हम कभी का पूरा कर चुके। और उसके बाद विधिवत भारत के बहुत सारे इंस्टीट्यूशन एक्सटेंड होने के बाद, अनेक प्रकार के चुनाव होने के बाद, वहां की जनता की भागीदारी के बाद, इन सारे प्रश्नों का आज कोई अर्थ बाकी नहीं है। तीसरी बात जो हमको समझने की है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है आर्टिकल 370।
पहली बात यह समझनी चाहिए कि भारत का कोई कॉन्स्टिट्यूशन, उसकी कोई धारा, वो पॉलिटिक्स नहीं है। 370 आती है हर एक के मन में आता है बीजेपी कांग्रेस, जैसे JAMMU & KASHMIR आती है हर एक के मन में आता है हिंदू मुसलमान, ऐसे ही 370 आते ही आता है दिमाग में vote bank politics, BJP Congress. क्या इससे बाहर निकल सकते हैं क्या? मैं देश के बड़े-बड़े कॉन्स्टिट्यूशन एक्सपर्ट्स के साथ आजकल मिलता हूं इस 370 के विषय को लेकर। प्रारंभ में तो कोई डिस्कशन ही नहीं करता था, बाद में जब उनके सामने ये सब सवाल रखने शुरू किए और उनके सामने कहा कि ये 370 की 3 क्लॉजेज हैं और 3 क्लॉजेज में एक 425 वर्ड्स हैं, आप इनको पढ़िए और पढ़कर बताइए कि व्हाट इज 370। धारा 370 के अंतर्गत इस देश के अंदर एक बहुत बड़ी राजनीतिक धोखाधड़ी हुई है, एक बहुत बड़ा संवैधानिक दुरुपयोग हुआ है। उस बात को समझने की जरूरत है। वास्तव में आर्टिकल 370 भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में जब इनकॉर्पोरेट किया गया, वो एक सिंपल सा एक कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल था, उसका उद्देश्य था for extension of union constitution in JAMMU & KASHMIR। हमको यह समझने की जरूरत है, जब देश आजाद हुआ, कॉन्स्टिट्यूशन का प्रोसेस तय हुआ, नेगोशिएटिंग कमेटी ऑफ प्रिंसेस और जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की कमेटी थी उनके बीच में फैसला हुआ, तीन बातों का निर्णय हुआ। एक, India would be a federation. Two, states would participate in constitution making process. Constituent assemblies के इलेक्शन हो चुके थे, प्रिंसली स्टेट से on the population of 10 lakh one representative participate करेगा। और तीसरा हुआ कि all the states would have their own constituent assemblies, they would make their own internal constitution, और उसके साथ साथ they would ratify the accession and also the juris decide about the jurisdiction of union constitution over their states. आपको ध्यान हो, 1956 तक भारत के संविधान में तीन तरह के राज्य होते थे, part A, part B, part C. Part B was the princely states. 1949 में जब सारा कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग प्रोसेस पूरा हो गया, 18 अक्टूबर को प्रियम्बल पर आखिरी बार डिस्कशन हुआ, 17 अक्टूबर को यह 370 का प्रपोजल आया। पूरा कॉन्स्टिट्यूशन हो जाने के बाद आखिरी दिन ये ड्राफ्ट 306 से आया, तो उसका उद्देश्य क्या था? उन्होंने कहा वास्तव के अंदर भारत का कॉन्स्टिट्यूशन का सारा काम पूरा हो रहा है, बाकी सब स्टेट्स के अंदर इस कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सटेंड करने का, अपने कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने का प्रोसीजर प्रारंभ हो चुका है। तीन स्टेट्स के अंदर असेंबली बन चुकी है, सौराष्ट्र, मैसूर, कोचिन, ट्रेवनकोर। बाकियों में प्रोसीजर प्रारंभ हो चुका है। लेकिन JAMMU & KASHMIR की एक स्टेट ऐसी है जिसकी परिस्थिति बहुत विकट है। उन्होंने एक्सप्लेन करते हुए गोपाल स्वामी अयंगार ने जब ड्राफ्ट 306 से रखा, उसमें स्पष्ट कहा कि JAMMU & KASHMIR में युद्ध चल रहा है, part of the states in the hands of enemy, we are entangled in UNO, we have made some commitments, at international forum <coughs> और उन कमिटमेंट्स को हमको पूरा करना पड़ेगा और ये सारे काम पूरे करने हैं तो आज की तारीख में वो करने की जो अथॉरिटी है वहां की असेंबली प्रजासभा इज डेड और नया चुनाव हो नहीं सकता। We can not convene the constituent assembly और इसलिए ओनली एन इंट्रीम और provision is possible, an interim arrangement is possible, and that interim arrangement is draft 306A, which is which was renamed after uh, all uh, completion of our constitution as Article 370. उन्होंने कहा बेसिकली एन इंटरिम अरेंजमेंट है और इसीलिए इस कॉन्स्टिट्यूशन की धारा के ऊपर लिखा गया temporary provision for the state of Jammu Kashmir. Assembly की डिबेट में कहा गया इंटरिम है, टाइटल में लिखा गया टेम्परेरी प्रोविजन, क्लॉज थ्री में अगेन मेंशन किया गया कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का काम पूरा होने के बाद हम इस आर्टिकल को राष्ट्रपति हटा देंगे बाई प्रेसिडेंशियल ऑर्डर, उसके लिए अमेंडमेंट की भी जरूरत नहीं है। इतना क्लेरिफिकेशन था। <clears throat> किसी ने सवाल किया कि क्या यह डिस्क्रिमिनेशन नहीं है? गोपाल स्वामी अयंगार ने कहा, स्पष्ट कहा कि देखिए आप इसको पढ़िए, पहली लाइन यही है, 211A would not be applicable in Jammu Kashmir. That was the constitution of Part B states which was renumbered as 238. उन्होंने कहा that was not the case, discrimination नहीं होगा, डिफरेंट स्टेट्स में डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होगा। लेकिन आज क्योंकि युद्ध है और असेंबली हो नहीं सकती और वहां पहले से कॉन्स्टिट्यूशन है, तो दो कॉन्स्टिट्यूशन लागू नहीं हो सकते, इसलिए हमने ये कहा है। और हमने इसका एक प्रोसीजर बना दिया है। Clause one, clause two, clause three में बड़ा स्पष्ट है। क्लॉज वन में कहा कि this is not the case कि आज कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल एक्सटेंड नहीं करने, आज एक्सटेंड कौन करेगा, असेंबली नहीं है तो कंकरेंस ऑफ गवर्नमेंट से आप एक्सटेंड कर सकते हैं। क्लास टू में कहा असेंबली बनेगी, सब विषयों पर डिस्कशन करेगी और उसके आधार के बाद और काम पूरा होने के बाद दैट वुड रिकमेंड। और क्लास थ्री में कहा after the recommendation of constituent assembly president would abrogate or would order that this article 370 may be with such modification and exception as he may wish. आप इंटीग्रेशन ऑफ स्टेट के ऊपर <clears throat> भारत का व्हाइट पेपर इशू हुआ, भारत सरकार ने किया, उसको आप पढ़िए और आपको एकदम क्लियर होगा what is the meaning of 370। वास्तव में 370 किसी भी प्रकार का इसका संबंध ये दो झंडे, दो संविधान, ये अलग व्यवस्था है, इनसे नहीं था। गड़बड़ कहां से प्रारंभ हुई? वास्तव के अंदर वो जो ब्रिटिश यूएस डिप्लोमेसी प्रारंभ में जो सोच थी कि Jammu Kashmir must go to Pakistan.